Hello friend, welcome to your channel Gyan for exam. आज की इस वीडियो में हम सब जानेंगे जो हमारी सीरीज चल रही थी Bihar daroga practice set, जो हमारा टारगेट है 35 दिन 35 सेट का, उसी टारगेट को आगे बढ़ाते हुए आज हम लोग करेंगे set number three. Set number three को आज हम लोग जानेंगे। इससे पहले ऑलरेडी दो सेट अपलोड किए गए हैं, जो लोग उसे नहीं देखें वो जाकर के हमारे playlist Bihar daroga ESI pre mains वाली प्लेलिस्ट से चेक कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। आप लोग हमारे चैनल से अगर अभी तक नहीं जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑन कर लें ताकि आने वाली सभी वीडियोज़ की खबरें आपको पल पल मिलती रहे। वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अगर आप Bpsc की संपूर्ण तैयारी करना चाहते हैं तो आज ही Unacademy लर्निंग ऐप पर हमारे साथ जुड़ें, जहां पर आपको डेली हमारे टॉप 25 एजुकेटर के द्वारा Free Live classes every week कराए जाते हैं, वीकली फ्री मॉक टेस्ट दिए जाते हैं और 20,000 प्रश्नों का फ्री लाइव क्यूज कराए जाते हैं। साथ ही आपको daily T twenty free live quiz होते हैं, जहां पर आपको 20 क्वेश्चंस 20 मिनट में कराए जाते हैं। तो आज ही डाउनलोड करें the Unacademy app को और हमारा कोड यूज करें Amar ten. Amar ten code use करते ही आपको 10% शुरू करते हैं पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है कि वर्ष 2020 के लिए आईपीएल नीलामी में ऑस्ट्रेलियाई तेज गेंदबाज पैट कमिंस को सबसे अधिक कीमत 15.5 करोड़ में किस टीम ने खरीदा है? यानी कि सबसे ज़्यादा कीमती बिकने वाले जो गेंदबाज हैं पैट कमिंस, इनका संबंध है ऑस्ट्रेलिया से और ये इनको खरीदा गया है 15.5 करोड़ में कोलकाता नाइट राइडर्स द्वारा। वही जो आईपीएल जो 2020 की है इसे जीता है मुंबई इंडियंस ने दिल्ली कैपिटल को हराकर। दूसरा प्रश्न है कि माइंड मास्टर शीर्षक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं विश्वनाथन आनंद। तीसरा प्रश्न हमारा जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की मेजबानी करने वाला पहला अरब देश कौन बना है? तो पहला अरब देश बना है सऊदी अरबिया। साथ ही आप लोग हमें कमेंट करके लास्ट में बताएंगे कि आपके टोटल स्कोर कितने आ रहे हैं, ताकि आपकी क्षमता पता चल सके आप कितने तैयार हैं। चौथा प्रश्न है, किस भारतीय बालू कलाकार को प्रतिष्ठित इटालियन गोल्डन सैंड अवार्ड 2019 के लिए चुना गया है? इटालियन गोल्डन सैंड अवार्ड 2019 के लिए चुना गया है सुदर्शन पटनायक को।
पांचवा प्रश्न है, किस शैक्षणिक संस्थान की टीम द्वारा पहली बार इंडिया ब्रेन एटलस तैयार किया गया है? इंडिया ब्रेन एटलस तैयार किया गया है आईआईटी हैदराबाद द्वारा। सिक्स नंबर प्रश्न है, हैंड इन हैंड, ध्यान रखना है, हैंड इन हैंड नामक संयुक्त प्रशिक्षण सैन्य अभ्यास का आयोजन भारत और किस देश के बीच की संयुक्त रूप से किया गया है? तो हैंड इन हैंड या भारत और चीन के बीच की प्रशिक्षण है। सातवां प्रश्न हमारा, time person of the year 2019 किसे घोषित किया गया है? Time person of the year के लिए चुना गया है ग्रेटा थनबर्ग को, जो कि एक छोटी उम्र की पर्यावरणविद है। आठवां प्रश्न है, चेंजिंग इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है? इसके लेखक हैं मनमोहन सिंह, जो कि हमारे पूर्व प्रधानमंत्री, वित्त मंत्री भी रह चुके हैं। नौ नंबर प्रश्न है, ह्यूमन स्पेस फ्लाइट सेंटर कहाँ स्थापित किया गया है? यह स्थापित किया गया है बेंगलुरु में। दस नंबर प्रश्न है कि यूएसए मेलानिया ट्रंप की पहली महिला की अनाधिकृत जीवनी the art of her deal नामक पुस्तक के लेखक कौन है? The art of her deal नामक पुस्तक जो संबंधित है यह मेलानिया ट्रंप से संबंधित है और इसके लेखक हैं मैरी जॉर्डन। ग्यारह नंबर प्रश्न है कि प्रवीण राव को हाल ही में भारत के किस उद्योग निकाय के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? तो प्रवीण राव अध्यक्ष बनाए गए हैं नास्कॉम के। फ्रेंड्स, आपको बता दूं, अगर आप Bihar daroga पीटी की तैयारी करना चाहते हैं तो हमारे द्वारा एक होमवर्क सीरीज और टेस्ट सीरीज भी चलाई जा रही है। इसके ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमारे साथ seven six five four nine five double seven one nine पर संपर्क कर सकते हैं, जहां पर आपको मात्र दो सौ निन्यानवे रुपये में इसकी संपूर्ण तैयारी कराई जा रही है। बारह नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस प्रौद्योगिकी कंपनी ने तेरह नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का को टर्मिनस आधार पर निजी सचिव नियुक्त किया गया है? को टर्मिनस आधार पर निजी सचिव यानी कि पब्लिक सेक्रेटरी, पर्सनल सेक्रेटरी नियुक्त किया गया है हार्दिक सतीश चंद्र शाह को। चौदह नंबर प्रश्न है, मोहनजोदड़ो से प्राप्त पशुपति मुहर में निम्न में से कौन सा पशु नहीं पाया गया है? मोहनजोदड़ो से जो प्राप्त पशुपति मुहर है उसमें जो नहीं पाया गया है वह है शेर। अन्य सभी अगर देखें तो पशुपति के दाएं बाएं और चरण में दो दो पशु बैठा हुआ है, जहां पर आपको गेंडा, हाथी, हिरन, भैंस और बाघ, भैंस और बाघ देखने को मिलेगा।
पंद्रह नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, जैन मतावलंबी मानते हैं कि महावीर के पूर्व तेईस तीर्थकर थे। दूसरा कथन है कि पार्श्वनाथ तेईसवें तीर्थकर थे और तीसरा कथन है महावीर के निकटतम उत्तरवर्ती ऋषभ थे। उपयुक्त में से कौन से कथन सही है? तो यहाँ पर अगर देखेंगे तो कथन जो सही है वह है एक और दो। जैन मतावलंबी के अनुसार जो महावीर हैं इनके पूर्व तेईसवें बिल्कुल सही है, क्योंकि महावीर जो हैं यह चौबीसवें तीर्थकर थे और तेईसवें थे पार्श्वनाथ। तो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। वही अगर हम बात करें तो ऋग्वेद में ऋषभ देव और अरिष्ट नेमी का उल्लेख हमें देखने को मिलता है। सोलह नंबर प्रश्न कि निम्न राजाओं पर विचार कीजिए और इनमें से कौन बुद्ध के समकालीन है? तो इनमें से जो बुद्ध के समकालीन है वह है अजात शत्रु। अजात शत्रु और प्रसेनजीत जो है बुद्ध के समकालिक है, ऑप्शन नंबर सी। बात करें अगर अजात शत्रु की तो अजात शत्रु बिंबिसार का पुत्र था और इसने वज्जी संघ पर विजय प्राप्त किया था। और प्रसेनजीत जो थे यह महात्मा बुद्ध के एक परम मित्र हुआ करते थे और कौशल के राजा थे, जबकि कौशल की जो राजधानी है वह श्रावस्ती हुआ करती है। आगे बढ़ेंगे सत्रह नंबर, सुमेलित कीजिए। सूची एक है ग्रंथकार और सूची दो है मूल ग्रंथ। तो यहाँ ध्यान देंगे बराहमिहिर, बराहमिहिर का संबंध है बृहद संहिता से, विशाखदत्त का देवी चंद्रगुप्तम से, शूद्रक का संबंध है मृच्छकटिकम से और बिल्हण का संबंध है विक्रमांक देव चरित्र से। तो यहाँ सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन चार दो पाँच, ऑप्शन नंबर बी। आगे बढ़ेंगे, हमारा अठारह नंबर प्रश्न है कि वेदों के प्रख्यात टीकाकार सायन किनके शासनकाल के अधीन फूल फले फूले? तो प्रख्यात टीकाकार सायन जो है यह विजयनगर राजा के समय, विजयनगर जो राज्य था यह तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में हरिहर और बुक्का नामक दो लोगों के साथ भाई थे, उनके द्वारा स्थापित की गई। उन्नीस नंबर प्रश्न है, मुगल चित्रकला के विषय में कौन सा कथन सत्य है? तो यहाँ जो सत्य है युद्ध दृश्य, पशु पक्षी और प्राकृतिक दृश्य और दरबारी चित्रण, ये सभी, ऑप्शन नंबर डी। और औरंगजेब, आप एक ध्यान रखेंगे कि औरंगजेब जो था मुगल काल में वह चित्रकला के विरोधी माना जाता है। अगला प्रश्न है बीस नंबर, निम्नलिखित में से किसने पूर्ण सुरक्षा का वचन कर शिवाजी को मुगल दरबार में उपस्थित होने के लिए राजी किया था? तो मुगल दरबार में राजी होने के लिए राजा जयसिंह ने इसे उपस्थित कराया था। और जून सोलह सौ पैंसठ, ये पॉइंट को ध्यान में रखेंगे, सोलह सौ पैंसठ में शिवाजी और राजा जयसिंह के बीच ही पुरंदर की संधि हुई थी। अगला प्रश्न इक्कीस नंबर, सूची एक।
का संबंध है अंग्रेजी शिक्षा से, चार्ल्स मेटकॉफ का संबंध है प्रेस पर से प्रतिबंध हटाना और कर्जन का संबंध है बंग विभाजन से। तो यहाँ जो सही आंसर होगा वह है ऑप्शन नंबर ए तीन चार एक दो। वही अगर हम बात कर ले बंग विभाजन की तो यह 16 अक्टूबर 1905 को लागू हुआ और बंगाल में द्वैध शासन, दोहरा शासन यानी कि सत्रह सौ पैंसठ से बहत्तर ईस्वी तक रहा था। और मेटकॉफ जो है, चार्ल्स मेटकॉफ, इसे भारत में समाचार पत्रों का मुक्तिदाता के नाम से जाना जाता है। वही जो अंग्रेजी शिक्षा है जो विलियम बेंटिंक के समय हुआ, यह 7 मार्च 1835 को राजभाषा के रूप में बनाया गया था। प्रश्न है बाईस नंबर, विख्यात मुजफ्फरपुर हत्या 1908 के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तीन सभी में जो अगर कथन है वह सही जो है एक दो तीन तीनों, यानी कि वह बम जो श्रीमती पिंगल और उनकी पुत्री की गाड़ी पर फेंका गया था वस्तुतः मुजफ्फरपुर के जिला जज श्रीमान किंग्सफोर्ड के लिए अभिप्रेत था। और दूसरा है किंग्सफोर्ड को मारना चाहते थे क्योंकि उन्होंने स्वदेशी सक्रियतावादियों को, इसे ध्यान रखेंगे, स्वदेशी सक्रियतावादियों को कठोर दंड दिए थे। और तीसरा है खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चाकी को अपने कार्य के लिए दंड में मृत्यु के रूप में भुगतना पड़ा। तेईसवां प्रश्न है, उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में जब राजधानी कलकत्ता से दिल्ली लाने की घोषणा की गई उस समय भारत का वायसराय कौन था? यानी कि उन्नीस सौ ग्यारह के समय भारत का वायसराय था लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय। जबकि जो 12 दिसंबर 1911, डेट ध्यान रखेंगे 12 दिसंबर, 12 दिसंबर 1911 को राजा जॉर्ज पंचम ने राजधानी परिवर्तन की घोषणा की थी और राजधानी जो है यह 1912 में बना था। वहीं अगर हम बात कर ले कि अठारह सौ छप्पन, अठारह सौ छप्पन में ग्रीष्मकालीन राजधानी शिमला को बनाया गया था और 1931 में दिल्ली के स्थान पर नई दिल्ली राजधानी बनी। दिल्ली के स्थान पर नई दिल्ली राजधानी बना था 1931 में। प्रश्न 24 नंबर, साइमन कमीशन के आने के विरुद्ध भारतीय जन आंदोलन क्यों हुआ? क्योंकि जो जन आंदोलन था वह साइमन कमीशन में कोई भी भारतीय सदस्य नहीं था और साइमन कमीशन बनाया गया था 8 नवंबर 1927 को। वही 1928 ईस्वी में सर हरकोर्ट बटलर, ध्यान रखेंगे बटलर की अध्यक्षता में भारतीय शाही आयोग बनाया गया था 1928 में। अगला प्रश्न है 25 नंबर, महाराष्ट्र में गणपति पर्व का शुभारंभ किया था किसने? तो महाराष्ट्र में गणपति पर्व यह शुरू किया गया था बाल गंगाधर तिलक द्वारा, बीजी तिलक द्वारा अठारह सौ तिरानवे में और अठारह सौ पंचानवे में शुरू हुआ था शिवाजी महोत्सव।
छब्बीस नंबर प्रश्न है, कुचिपुड़ी के संदर्भ में निम्न में से कौन सा एक कथन असत्य है? इनमें से जो असत्य है उसका बात करें तो इसका मुख्य स्रोत विष्णु पुराण है, तो ये जो है यह गलत है, बाकी अन्य सभी सही है। सत्ताईस नंबर प्रश्न है कि भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के दौरान रॉलेट एक्ट ने किस कारण से सार्वजनिक रोष उत्पन्न किया था? तो यह उत्पन्न किया था कि इसने लोगों को बिना मुकदमा चलाए जेल भेजने के लिए अधिकृत किया गया था। रॉलेट एक्ट जो है मार्च उन्नीस सौ उन्नीस में लाया गया था। आगे देखेंगे प्रश्न हमारा अट्ठाईस नंबर, अठारह सौ चौवन ईस्वी की वुड विज्ञप्ति, जिसे हम वुड डिस्पैच के नाम से भी जानते हैं, अभिव्यक्त शिक्षा का लक्ष्य था क्या? तो इसका लक्ष्य था भारत की पाश्चात्य संस्कृति का। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न उनतीस नंबर, सही सुमेलित कीजिए। एलोरा गुफा, शक, महाबलीपुरम, राष्ट्रकूट, मीनाक्षी मंदिर, पल्लव और खजुराहो चंदेल। तो यहाँ पर जो सही है जो है ऑप्शन नंबर डी। तो अगर हम देख ले तो खजुराहो जो है यह मध्य प्रदेश में स्थित है और राजा गंग ने राजधानी कालिंजर से खजुराहो में स्थानांतरित किया था। महाबलीपुरम मंदिर जो है इसे बनाया था पल्लव शासक ने। पल्लव ने महाबलीपुरम को बनाया, एलोरा की गुफा को राष्ट्रकूट ने बनाया और मीनाक्षी मंदिर को पांडव ने बनाया था। ये सभी को ध्यान में रखेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सही है? सूर्य से पृथ्वी की मध्य दूरी को क्या कहते हैं? सूर्य से पृथ्वी के मध्य दूरी को खगोलीय इकाई कहते हैं। आगे जो प्रश्न है कि पृथ्वी पर दो स्थानों की स्थिति के अनुदैर्ध्य का अंतर पंद्रह डिग्री है, स्थानीय समय में कितना अंतर होगा? तो स्थानीय समय में इसके अंतर जो होते हैं एक घंटा के बराबर होता है। और विश्व को जो है चौबीस समय जोन में विभाजित किया गया है। एक देशांतर के बीच चार मिनट का अंतर होता है और पंद्रह डिग्री जोन में साठ मिनट का अंतर होता है, इसलिए एक घंटा होगा। आगे प्रश्न है कि समुद्र में घनत्व बढ़ता है तो ऐसे में क्या होता है? अगर समुद्र में घनत्व बढ़ेगा तो लवणता और गहराई दोनों बढ़ती है। यहाँ पर एक मैथ का प्रश्न है, इसे आप सॉल्व कर लेंगे, आसान सा है कि दो पाइप अकेले कार्य करते हुए एक टंकी को बयालीस घंटा और छप्पन घंटा में भर सकता है, जबकि तीसरा पाइप है जो उसे बत्तीस घंटा में खाली कर सकता है, और तीनों एक साथ एक समय पर चालू करेगा तो कितना होगा? तो इसको आप अगर करेंगे तो ये तीन का एलसीएम आप लेंगे और इसमें ये दोनों को ऐड करेंगे, इसके एलसीएम को, और इसको माइनस कर देंगे तो आपका आंसर निकल के आ जाएगा चार दिन। आप सॉल्व कर लेंगे।
आगे प्रश्न है चौंतीस नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा भारत के सर्वोच्च पर्वत शिखर है? तो भारत के सर्वोच्च पर्वत शिखर है काराकोरम और कंचनजंगा की ऊंचाई जो है यह है आठ हजार पाँच सौ अंठानवे। भारत की सबसे ऊंची चोटी एवरेस्ट। आगे निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? यहाँ पर अगर देखेंगे तो हुसैन सागर झील, हुसैन सागर झील जो है कर्नाटक में नहीं आंध्र प्रदेश में स्थित है, जबकि अन्य सभी लोकटक झील मणिपुर, लोनार झील महाराष्ट्र और सांभर झील राजस्थान में स्थित है। आगे है किसानों से खेतों में कृषि कार्य करते समय मिट्टी में चूना मिलाने को कहा जाता है, यह किस लिए? मिट्टी में चूना मिलाने के लिए कहा जाता है क्योंकि चूना मिट्टी की अम्लीयता को घटाता है। आगे प्रश्न है कि मध्य प्रदेश में कोरबा का महत्व क्या है? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये तो अचानक कभी-कभी सीधे पूछ लेता है कोरबा कहाँ से संबंधित है और किस लिए प्रसिद्ध है, तो मध्य प्रदेश का कोरबा एल्युमिनियम उद्योग के लिए प्रसिद्ध है और यहीं पर कोरबा में ही हिंडाल्को कारखाना स्थित है। और भारत का एल्युमिनियम का प्रथम कारखाना उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में जेके नगर पश्चिम नगर में लगाया गया, सॉरी पश्चिम बंगाल में खोला गया था अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में। प्रश्न हमारा, राजाजी राष्ट्रीय पार्क किस जानवर का प्राकृतिक आवास है? राजाजी राष्ट्रीय पार्क यह जंगली हाथी के लिए प्रसिद्ध है, ऑप्शन नंबर ए। वही अगर हम बात करें गिर नेशनल पार्क जो कि गुजरात में है, वह शेर के लिए प्रसिद्ध है। घाना पक्षी विहार साइबेरियन क्रेन पक्षी के लिए प्रसिद्ध है और पेरियार अभ्यारण्य हाथी के लिए प्रसिद्ध है। जब फ्लाई एश एक पर्यावरणीय प्रदूषक है जो उत्पन्न होती है। फ्लाई एश एक पर्यावरणीय प्रदूषक है जो तापीय संयंत्र से उत्पन्न होता है। निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? यहाँ देखेंगे तो वियना सम्मेलन, वियना सम्मेलन जो है यह उन्नीस सौ बयालीस, वियना सम्मेलन उन्नीस सौ बिरासी में नहीं हुआ था। आगे अगर देखें विश्व पर्यावरण सम्मेलन स्टॉकहोम में उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ था और पेरिस जो है पेरिस जलवायु सम्मेलन 2015 में आयोजित किया गया था। बाकी अन्य सभी सही है। प्रश्न नंबर इकतालीस नंबर, तीन महीनों के लिए निवेश किए गए आठ सौ पचहत्तर रुपये पर इक्कीस रुपया ब्याज मिलता है, साधारण ब्याज की प्रतिवर्ष दर कितना होगा? तो इसे आप सीधा सा फॉर्मूला एक अगर याद रखें तो दर बराबर होता है ब्याज गुने सौ बटा मूलधन गुने समय। इस फॉर्मूला पे आप सारे पॉइंट को रख देंगे तो आपके आंसर निकल के आएंगे नौ दशमलव छः प्रतिशत। प्रश्न बयालीस नंबर कि कार्डमम पहाड़ियां जिनकी सीमाओं पर स्थित है वह है। कार्डमम की पहाड़ी जो है यह केरल और तमिलनाडु की सीमाओं पर स्थित है। वही नीलगिरी पहाड़ी जो है यह पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट को जोड़ने का काम करता है। तैंतालीस नंबर प्रश्न है, किसका उपयोग मिट्टी की लवणता एवं क्षारीयता की समस्या का दीर्घकालिक हल है? तो यह होता है जिप्सम। आगे है, अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा खींची जाती है। तो अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा जो है यह प्रशांत महासागर से होकर खींची जाती है और अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा आर्कटिक सागर, चुकी सागर, बेरिंग स्ट्रेट और प्रशांत महासागर से गुजरती है, जो 180 डिग्री देशांतर को अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कहा जाता है। और एक और ध्यान रखेंगे, बेरिंग जल संधि। बेरिंग जल संधि अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के समानांतर होती है। प्रश्न 45 नंबर मैथ का ही है कि ए बी से चार गुना अधिक तेज काम करता है, इसलिए वह एक काम बी की तुलना में साठ दिन पहले पूरा कर सकता है। यदि वे एक साथ काम करें तो कितने दिनों में काम पूरा होगा? तो ये ए वाई फोर बराबर बी वाई वन के रेशियो से आप बनाएंगे तो आपके आंसर्स निकल के आ जाएंगे सोलह दिन। अगर आपको प्रॉब्लम होगी तो आप हमें ज़रूर बताएं, कमेंट ज़रूर करें, आपके मैथ का भी सॉल्यूशन कराया जाएगा। छियालीस नंबर प्रश्न है, पॉडजोल क्या है? पॉडजोल जो है यह एक प्रकार का कोनधारी वन प्रदेशों में पाई जाने वाली मिट्टी है। और वही जो मिट्टी के अध्ययन की अगर बात करें तो वह होता है पेडोलॉजी। अगला प्रश्न है कि उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने टेन आइडियोलॉजी नामक पुस्तक के तेलुगु संस्करण पड़ी भावज्य लालू का अनावरण किया। इस पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो इस पुस्तक के लेखक हैं एस जयपाल रेड्डी। अगला प्रश्न है, बैरोमीटर पठन में अचानक गिरावट हो जाने से निम्नलिखित में से कौन सी एक मौसमी दशा इंगित होती है? तो अचानक गिरने से वह तूफानी मौसम होता है। वही अगर हम बात कर ले बैरोमीटर की, तो बैरोमीटर में धातु का प्रयोग किया जाता है, जिसका निर्माण सर्वप्रथम टोरिसेली टोरिसेली ने किया था। प्रश्न हमारा, निम्नलिखित स्थलों या स्मारकों पर विचार कीजिए और उपरोक्त स्थलों में से कौन सा स्मारक सही है? तो यहाँ ध्यान देंगे, चंपानेर पावागढ़ पुरातत्वीय उद्यान सही है। छत्रपति शिवाजी रेलवे स्टेशन मुंबई में, मामल्लपुरम तमिलनाडु, सूर्य मंदिर कोणार्क, यानी कि सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। आगे जो प्रश्न है, भारत।
अधिनियम से लिया गया है, जहां पर लगभग हमारे संविधान के बहत्तर प्रतिशत भाग यहीं से लिए गए हैं। Bpsc के लिए Unacademy पर प्लस बैचेज को अगर आप ऑलराउंड प्रिपरेशन करना चाहते हैं तब आपको 60 दिन का Bpsc मेंस बैच हमारे शुरू कराए जा रहे हैं 4 जनवरी से, और फाउंडेशन बैच भी हमारा शुरू हो रहा है 5 जनवरी से। तो आज आखिरी दिन है, आप ज़रूर हमारे साथ जुड़ जाएं, जहां पर आपको बिहार एसआई की भी क्रैश कोर्स कराई जाती है, जहां पर आपको मिलेगा डेली 20 plus prelims mock test practice, बीस हज़ार प्लस क्वेश्चन बैंक और पीडीएफ रिवीजन भी आपको मिलता है। तो अगर उसके साथ साथ आप Bpsc की मेंस की तैयारी करना चाहते हैं सिक्सटी सिक्स के लिए, तो हमारे साथ जुड़ें। 4 जनवरी से ही उसकी भी शुरुआत हो रही है। तो आज ही जाएं Unacademy ऐप को डाउनलोड करें और हमारे मिशन विजय के साथ ज़रूर जुड़ें, जहां पर आपको हमारे टॉप एजुकेटर के द्वारा डेली क्लासेज कराई जाती है और एक बेहतर तैयारी भी कराई जाती है। Unacademy ऐप को डाउनलोड करें, वहां पर अपना कैटेगरी में सेलेक्ट करें Bpsc और सेलेक्ट करते ही जब आपसे गेट सब्सक्रिप्शन मांगा जाए, आप वहां पर हमारा कोड यूज करेंगे Amar ten. Amar ten code use करते ही आपको 10% का इंस्टेंट डिस्काउंट भी मिलेगा। तो आज ही Unacademy ऐप पर जुड़ें और Bpsc को क्रैक करें। इसी के साथ लेट्स क्रैक इट. आगे जो प्रश्न हमारा 51 नंबर कि भारत के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ये भारत के संदर्भ में कथन दे रखा है, तो यहाँ पर जो कथन सही होगा वह है 1 और 2, यानी कि मुख्य चुनाव आयुक्त और अन्य चुनाव आयुक्तों को समान अधिकार प्राप्त है, परंतु मिलने वाले वेतन में असमानता है। और दूसरा जो है कि मुख्य चुनाव आयुक्त वही वेतन पाने का हकदार है जितना उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश को दिया जाता है। तो यहाँ सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। बावन नंबर प्रश्न है कि भारत की संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज को सर्वप्रथम कब स्वीकार किया था? तो इसे स्वीकार किया था 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। अगला प्रश्न है, एक ऐसी याचिका, इसे ध्यान से समझेंगे, एक ऐसी याचिका जो न्यायपालिका द्वारा जारी की जाती है तथा जिसमें कार्यपालिका से कहा जाता है कि वह कार्य करे जो उसे प्रदत्त शक्तियों के अंतर्गत करना चाहिए, इस रिट को क्या कहा जाता है? तो इस रिट को कहा जाता है मैंडेमस। और वही जो भारत में है पांच प्रकार की रिट जारी की जाती है, जिसमें उच्चतम न्यायालय द्वारा आर्टिकल 32 के द्वारा जारी किया जाता है।
बता रहे हैं, ध्यान रखेंगे। एक होता है बंदी प्रत्यक्षीकरण, दूसरा होता है परमादेश, तीसरा उत्प्रेषण, चौथा अधिकार परीक्षा, पांचवा होता है प्रतिषेध। मेनली जो आप ध्यान रखें, उच्चतम न्यायालय द्वारा रिट जारी किया जाता है आर्टिकल बत्तीस और उच्च न्यायालय द्वारा आर्टिकल 226। प्रश्न है, पंचायती राज व्यवस्था में शासन प्रणाली की संरचना क्या है? शासन प्रणाली की संरचना है ग्राम, प्रखंड और जिला स्तर पर स्थानीय स्वशासन की त्रिस्तरीय संरचना। पचपन नंबर प्रश्न है कि भारत का संविधान स्पष्टतः प्रेस की आज़ादी की व्यवस्था नहीं करता, किंतु यह आज़ादी अंतर्निहित है किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो यह वर्णित है हमारे अनुच्छेद उन्नीस एक अ में। प्रेस की आज़ादी की जो व्यवस्था नहीं करता है पर वह आज़ादी अंतर्निहित है अनुच्छेद उन्नीस एक अ में। वही भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 में कुल छह प्रकार की स्वतंत्रता दी गई है। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न है राजकोषीय घाटे का अर्थ क्या है? तो इसका अर्थ होता है सरकारी व्यय रिजर्व बैंक के अतिरिक्त अन्य स्रोतों से उधार या प्राप्त करना। ऑप्शन नंबर ए। संतावन नंबर प्रश्न है, मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदल करके क्या रखा गया है? यानी कि एचआरडी मिनिस्ट्री जो था उसे नाम बदल करके अब शिक्षा मंत्रालय कर दिया गया है। और वर्तमान में शिक्षा मंत्रालय मंत्री कौन है ये हमें कमेंट में आप नीचे जवाब देंगे। वर्तमान में शिक्षा मंत्री कौन है ये हमें कमेंट करेंगे। प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा अंतर्राष्ट्रीय संस्थान विभिन्न देशों को अल्पकालिक ऋण प्रदान करता है? विभिन्न देशों को अल्पकालिक ऋण प्रदान करने का काम करता है आईएमएफ, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष। आईएमएफ की की बात करें तो इसका मुख्यालय है वाशिंगटन डीसी में। इसकी स्थापना हुई है 27 दिसंबर 1945 को। यहाँ पर जो आईबीआरडी है यह दीर्घकालीन ऋण उपलब्ध करवाता है और आईबीआरडी है जो विश्व बैंक के नाम से जाना जाता है। प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक युग में सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पर अगर सही सुमेलित की बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा अभिकरण, अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा अभिकरण का मुख्यालय न्यूयॉर्क में नहीं वियना में है। इसका मुख्यालय वियना में है। अन्य सभी आईएमएफ का वाशिंगटन डीसी में, समुद्री संगठन का लंदन में, श्रम संगठन का जिनेवा में। और यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा अभिकरण की स्थापना 29 जुलाई उन्नीस सौ सत्तावन को हुआ था। प्रश्न है कि विदेशी व्यापार का भुगतान संबंधित है किससे? तो विदेशी व्यापार का भुगतान संबंधित है भुगतान संतुलन से। आगे जो प्रश्न है मैथ का, आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके इसे सॉल्व कर लेंगे। इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी।
प्रश्न है, जब धूप वर्षा की बूंदों पर गिरती है तो इंद्रधनुष बनता है, इसके लिए निम्नलिखित में से कौन सी भौतिक परिघटनाएं जिम्मेवार है? यानी कि इंद्रधनुष बनने के लिए जो भौतिक परिवर्तन है, परिक्षेपण, अपवर्तन और आंतरिक परावर्तन, ये सभी। शुष्क सेल यानी कि बैटरी में निम्नलिखित में से किनका विद्युत अपघट्यों के रूप में प्रयोग होता है? तो विद्युत अपघट्य के रूप में अमोनियम क्लोराइड और जिंक क्लोराइड का प्रयोग किया जाता है। Option number A. आकाश में इंद्रधनुष के रंगों का फैलाव मुख्यतः किस प्रकार होता है? तो यह होता है सूर्य प्रकाश का विक्षेपण से। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, एक चीज आप ध्यान रखेंगे, प्राथमिक इंद्रधनुष में करें तो बाहर की ओर बैंगनी रंग और अंदर की ओर लाल रंग होता है। प्रश्न है, दो, चार और आठ ओम परिणाम वाले तीन प्रतिरोध समानांतर क्रम में जुड़े हैं, इस निकाय का तुल्य प्रतिरोधक कितना होगा? तो यहाँ पर जो एक निकाय का तुल्य प्रतिरोधक होता है वह दो ओम से कम होगा। प्रश्न है जो छियासठ नंबर, वह मैथ का प्रश्न है, इसे भी आप वीडियो पॉज करके बनाएंगे, आपका आंसर निकल के आएगा दो घंटा तीस मिनट। अगला प्रश्न है, निम्न कथनों पर विचार कीजिए और इनमें से कौन से कथन सही है इस पर विचार करना है। तो 100 डिग्री सेल्सियस पर भाप तथा 100 डिग्री सेल्सियस पर उबलते जल में ऊष्मा मात्रा एक समान होती है। बर्फ की संगलन गुप्त ऊष्मा तथा जल की बाष्पन गुप्त ऊष्मा बराबर होती है। तीसरा कथन है, वातानुकूलन के कक्ष वायु में से वाष्पित कुंडली में ऊष्मा का निष्कर्षण होता है तथा द्रवणित कुंडली में ऊष्मा का निरसन होता है। तो सही होगा वह है ऑप्शन नंबर डी, केवल तीन। अगला प्रश्न है कि कठोर जल के गुणधर्म के विषय में निम्न में से कौन से कथन सही है? इसे आप ऑप्शंस पूरा पढ़ लेंगे, आपका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए, जल की अस्थायी कठोरता उसमें उपस्थित विलेय मैग्नीशियम कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट के कारण होता है और जल की अस्थायी कठोरता उबालने से समाप्त की जा सकती है। Option number A. जब मृदु स्टील को उच्च तापमान पर गर्म किया जाता है और अचानक पानी में ठंडा किया जाता है तो वह कठोर तथा भंगुर हो जाता है। यह प्रक्रिया कहलाती है, तो यह प्रक्रिया कहलाती है टेम्परिंग। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। इसका पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर जाएं, वहां पर आपको हमारा पीडीएफ मिल जाएगा। प्रश्न है कि हाइड्रोजनों में सबसे अभिक्रियाशील कौन सा है? हाइड्रोजन में सबसे अभिक्रियाशील जो होता है वह है फ्लोरीन।
संस्पर्श लेंस यानी कि कॉन्टैक्ट लेंस किससे बनाए जाते हैं? कॉन्टैक्ट लेंस जो बनाए जाते हैं वह ल्यूसाइट से बनाए जाते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा ईंधन न्यूनतम पर्यावरणीय प्रदूषण उत्पन्न करता है? न्यूनतम पर्यावरणीय प्रदूषण जो उत्पन्न करता है उनमें शामिल है हाइड्रोजन। वही हम बात करें अगर तो हाइड्रोजन जो है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन तरल अवस्था में क्रायोजेनिक इंजन में प्रयोग किया जाता है और हाइड्रोजन और हीलियम का तारा ऊर्जा का स्रोत भी माना जाता है। आगे प्रश्न है तिहत्तर नंबर, सामान्य नाम न्यूक्लियॉन किसके लिए है? न्यूक्लियॉन जो प्रयुक्त होता है वह प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के लिए होता है। अगला प्रश्न है कि जीवाश्म की आयु कार्बन के दो समस्थानिकों के अनुपात का निर्धारण कर मालूम की जाती है, वे समस्थानिक कौन से हैं? तो वे समस्थानिक हैं सी बारह और सी चौदह। सी बारह जो है यह अभिघटनशील तत्व है, जबकि सी चौदह जो है यह विघटनशील तत्व है। पचहत्तर नंबर प्रश्न है, यदि दूध को काफी समय तक बिना ढके रखा जाए तो दूध खट्टा हो जाता है, यह निम्नलिखित में से किसके कारण? तो यह होता है लैक्टिक अम्ल के कारण। अगला प्रश्न है कि अनाजों और तिलहनों के अनुपयुक्त रखरखाव और भंडारण के परिणाम स्वरूप आविषों का उत्पादन होता है, जिन्हें अफ्लाटॉक्सिन के नाम से जाना जाता है, जो सामान्यतः भोजन बनाने की आम विधि द्वारा नष्ट नहीं होते। अफ्लाटॉक्सिन किसके द्वारा उत्पादित होते हैं? यानी कि अफ्लाटॉक्सिन जो उत्पादन होता है प्रनाशीय रक्तता का कारण है। जंतु विटामिन बी बारह का संश्लेषण नहीं कर सकते। मानवों को अपना सारा विटामिन बी बारह अपने आहार से ही प्राप्त होता है। विटामिन बी बारह में कौन सा संकुलन धातु आयन होता है? यानी कि विटामिन बी बारह में कौन सा धातु पाया जाता है? तो यह होता है सी ओ थ्री प्लस, यानी कि कोबाल्ट आयन, और विटामिन बी बारह कोबाल्ट ही होता है। हम आपको अगर बी के कुछ अन्य यौगिक की बात करें तो विटामिन बी बारह का रासायनिक नाम साइनोकोबालामिन, बी सेवन का रासायनिक नाम बायोटीन, बी सिक्स का रासायनिक नाम पायरिडॉक्सिन, बी टू का रासायनिक नाम राइबोफ्लेविन, बी वन का रासायनिक नाम थायमीन होता है। अठहत्तर नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित पोषक तत्वों में से किस एक का दुग्ध दुर्बल स्रोत है? तो दुग्ध जो दुर्बल स्रोत है वह है विटामिन सी का। ये प्रश्न जो है अभी Bpsc में भी पूछी गई है 66 वाली में प्री में। पौधों में होने वाली क्रियाओं में से एक जो इनका तापमान कम कर सकती है होती है वह है बाष्पोत्सर्जन। राम मंदिर निर्माण के भाव आयोजन पर भगवान राम के चित्र निम्न में से किस पर प्रदर्शित किए जाएंगे? भगवान मंदिर जो है यह टाइम्स स्क्वायर पर प्रदर्शित किए जाएंगे।
ऑक्सीजन की उपस्थिति में ग्लूकोज के कार्बन डाइऑक्साइड एवं जल में ऊर्जा निर्मुक्त होने के साथ पूर्ण रूपांतरित होने को कहते हैं। इसे कहा जाता है वायु श्वसन। अगला जो प्रश्न है, सुमेलित कीजिए। यहाँ पर अगर देखेंगे तो आपको अस्त्र अस्त्र का जो मारक क्षमता है वह 10 से 25 किलोमीटर तक है, धनुष का है 150 किलोमीटर तक, त्रिशूल है 9 किलोमीटर तक और आकाश है 25 किलोमीटर तक। यानी कि सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अब आपको बता दें कि अस्त्र जो है यह हवा से हवा में मार करने वाला प्रक्षेपास्त्र है और धनुष जो है यह जमीन से जमीन पर, त्रिशूल जो है सतह से हवा पर और आकाश जो है सतह से हवा पर मार करने वाला प्रक्षेपास्त्र है। आगे जो प्रश्न है कि इसरो द्वारा स्थापित liquid propulsion system centre, liquid propulsion system centre स्थित है कहाँ? तो यह स्थित है महेंद्रगिरी तमिलनाडु में। आगे जो प्रश्न है 84 नंबर, साफ्टा का पूर्ण रूप क्या है? साफ्टा का पूर्ण रूप होता है साफ्टा यानी कि South Asian preferential trade agreement. South Asian, यहाँ पर एशिया है तो ये एशियन होता है, एशिया नहीं, साउथ एशियन प्रिफरेंशियल, तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आगे मैपल लीफ का देश के नाम से जाना जाता है, मैपल लीफ यह जाना जाता है कनाडा को। अगला प्रश्न है कि गुरुदेव रविन्द्रनाथ टैगोर की रचना को भारत के अलावा किस देश का राष्ट्रगान स्वीकार किया गया है? तो अमार सोनार बांग्ला के नाम से जो प्रसिद्ध है वह है बांग्लादेश के लिए। वही राष्ट्रीय गीत 1911 के कांग्रेस अधिवेशन में सर्वप्रथम गाया गया था कलकत्ता अधिवेशन में। सतासीवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक युग में सुमेलित नहीं है? तो यहाँ अगर देखेंगे तो मैकमोहन भारत चीन सही है, रेड क्लिफ भारत पाकिस्तान, डुरंड रेखा पाकिस्तान अफगानिस्तान ये भी सही है। आठ डिग्री चैनल, आठ डिग्री चैनल जो है यह मालदीव और मिनिकॉय के बीच में है, मालदीव और मिनिकॉय के बीच में स्थित है। चाबहार जो है यह भारत सरकार द्वारा विकसित किया गया है, जिसपे भारत का कुल 50 करोड़ डॉलर खर्च हुए हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। विश्व का सबसे बड़ा द्वीप ग्रीनलैंड और ग्रीनलैंड डेनमार्क के अधीन एक स्वायत्त क्षेत्र है। तो इसमें जो सही है वह है ऑप्शन नंबर सी, एक और दो दोनों। यही ग्रीनलैंड जो है यह आपका आर्कटिक महासागर में स्थित है।
निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? विश्व जनसंख्या दिवस 11 जुलाई, विश्व वानिकी दिवस इक्कीस मार्च, विश्व पर्यावरण दिवस 5 जून और विश्व तंबाकू निषेध दिवस। तंबाकू निषेध दिवस यह 22 मार्च नहीं 31 मई को मनाया जाता है। 22 मार्च को जो है विश्व जल दिवस मनाया जाता है। पटाना पटाना नामक उष्णकटिबंधीय घास के मैदान निम्न में से किस देश में पाए जाते हैं? तो पटाना पाया जाता है श्रीलंका में, जो कि उष्णकटिबंधीय घास के मैदान है। ब्राजील में ब्राजील में है कंपोज, वेनेजुएला और कोलंबिया में है लानोस। ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड संबंधित है किसने? इसका संबंध है प्रौढ़ शिक्षा से। वही हम बात करें ऑपरेशन फ्लड का, तो वह संबंधित है दूध उत्पादन से। ऑपरेशन ब्लू स्टार की अगर हम बात कर ले तो अमृतसर में स्वर्ण मंदिर के आतंकवादियों से छुटकारा दिलाने के लिए चलाया गया था ऑपरेशन ब्लू स्टार। आगे प्रश्न है कि भारतीय उपमहाद्वीप में बोली जाने वाली भाषाओं में बोलने वालों की सर्वाधिक संख्या के आधार पर हिंदी के बाद किसका नंबर आता है? यानी कि दूसरा सबसे बड़ी भाषा बोली जाने वाली वह है बांग्ला। निम्नलिखित धार्मिक समुदायों में से कौन सा समुदाय कैबल्य का अभ्यास करता है? कैबल्य का अभ्यास करता है जैन। और कैबल्य जो है मतलब होता है परम ज्ञान को मानने वाला। अगला प्रश्न है कि ऑल इंडिया रेडियो के संस्कृत में अपने पहले समाचार पत्रिका कार्यक्रम का प्रसारण किस रूप में शुरू किया है? तो यह शुरू किया है संस्कृत साप्ताहिक। छियानवे नंबर प्रश्न हमारा कि निम्नलिखित में से किस राज्य या संघ राज्य क्षेत्र में जरवा जनजाति रहती है? जरवा जनजाति पाया जाता है अंडमान तथा निकोबार द्वीप समूह में और भारत में लगभग साढ़े पाँच सौ जनजातियां पाई जाती है। एक चीज और ध्यान रखेंगे कि अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में ग्रेट अंडमानी निकोबारी, ओरी शैम्पेन, शैम्पेन सेंटलीज आदि जनजातियां भी पाई जाती है। आगे प्रश्न है कि getting competitive a practitioner guide for India नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो यह है आर सी भार्गव। अंठानवे नंबर प्रश्न है कि दिल्ली की राजगद्दी पर बैठने वाला पहला बिहार से जुड़ा शासक कौन था? तो यह था शेरशाह सूरी। और शेरशाह सूरी जो है सासाराम के प्रसिद्ध नेता यानी कि एक तरह से जागीर थे। आगे निन्यानवे नंबर प्रश्न है कि बिहार पंचायती राज अधिनियम के अनुसार ग्राम पंचायत का कोई सदस्य हस्तलिखित आवेदन मुखिया को समर्पित कर त्याग पत्र दे सकता है। आवेदन समर्पित करने के कितने दिनों बाद त्याग पत्र प्रभावी माना जाएगा? तो यह प्रभावी माना जाएगा सात दिनों बाद। और बिहार में पंचायती राज अधिनियम 2006 से पारित किया गया है, जहां पर 50% महिलाओं की आरक्षण भी दी गई है।
अगला प्रश्न है, आखिरी प्रश्न है सौ नंबर कि बिहार में के किस राज्य में स्थित देहिंग पटकाई वन्यजीव अभ्यारण्य को राष्ट्रीय उद्यान में अपग्रेड कर दिया गया है? देहिंग पटकाई वन्यजीव अभ्यारण्य अब राष्ट्रीय उद्यान होगा और यह स्थित है असम में। तो ये थे आज के आपके कुल सौ प्रश्न इंपॉर्टेंट सेट नंबर। इसी के साथ आज के लिए इतना ही। आगे हमारे पल पल आने वाली वीडियो की खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर ज़रूर करें। इसी के साथ जय हिंद, धन्यवाद।